नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज मैं बात करूंगा आपके साथ, ये जो देख रहे हैं ना, ये सामने पेड़, बड़ा ही असाधारण सा और सुंदर और बड़ा ही दिलचस्प पौधों में से एक पौधा है। ये भी एक पेड़ है जो हमारे हमारे पौराणिक यात्री होते थे, एंसेस्टर होते थे, जब यात्रा करते थे तो वहाँ कभी कभी ना इतने साधन तो थे नहीं, पानी की आवश्यकता पड़ती थी।
नाश्ता रेडी है, बता दो।
तो ये पौधे की जो पत्तियां हैं ना, ये इन पत्तियों के आधार में हर एक में करीब डेढ़ लीटर तक पानी इकट्ठा हो जाता है। तो पानी की ये, इसीलिए इसको क्या कहते हैं, यात्री ताड़, यानी इसको कहते हैं हम ट्रेवलर्स पाम या ट्रेवलर्स ट्री। तो ये क्योंकि यात्रियों के लिए। दूसरा इसका नाम है ईस्ट वेस्ट ताड़ या ईस्ट वेस्ट पाम, पूर्व पश्चिम ताड़ या यात्री वृक्ष। और इसका जो बॉटनिकल नाम है, साइंटिफिक नाम है, वो है रेवेनाला मेडागा मेडागास्करिएंसिस, रेवेनाला मेडागास्केरियंसिस इसका साइंटिफिक नाम है। और ये एक तरह से नेचुरल कंपास और नेचुरल पानी की टंकी का काम करता है। और ये मेडागास्कर का मूल निवासी है। ये एक्चुअली असली ताड़ नहीं है, ये पाम नहीं है, ये इसका जो फैमिली है वो है स्ट्रेलिथिजासी परिवार का है, जबकि पाम जो होता है वो एरेकेसी परिवार का होता है। पत्तियों के अंदर ये डेढ़ लीटर तक पानी इकट्ठा कर लेता है, जो प्यासे लोगों की प्यास बुझाने के काम आता है। फास्ट ग्रोइंग प्लांट है। लाइट की अगर बात करें तो ब्राइट इनडायरेक्ट लाइट चाहिए और ये शेड के लिए टॉलरेंट है। ये bright indirect light, filter light जिसे कहते थे, बड़े पेड़ों के नीचे ये उगना पसंद करता है। फिल्टर लाइट मिलती है तो बहुत अच्छा चलता है। नम मिट्टी इसको चाहिए और जैसे मैंने बताया ये ईस्ट वेस्ट में अपना भोजन बनाने के लिए बढ़ता है, इसलिए ये दिशा सूचक का भी काम करता है, नेचुरल कंपास का काम करता है। ये पौधा है ना अद्भुत पौधा। इसकी जो पत्तियों ने पंखे के जो जो बहुत बड़ा चीनी पंखा होता है ना, फैन शेप पंखे के आकार की होती है, और वो ट्रॉपिकल ओएसिस बनाती हैं वो पत्तियां। और ये बर्ड्स को बहुत अट्रैक्ट करता है। इसमें फूल भी आते हैं कि ये केले के परिवार का है, या ये कहिए कि जो हमारा, जो मैंने एक वीडियो बनाया था कल, उसमें था वो जो पौधा था बर्ड्स ऑफ पैराडाइज, वो उस उसके केले के परिवार का पौधा है। प्यासे पर्यटकों की प्यास बुझाने के लिए ये पहले बहुत काम आता था। बीज इसके खाए जा सकते हैं, छोटे फूल आते हैं, पत्तियां झोपड़ी बनाने के काम आती है। तो और अगर फेंगसुई और उसकी बात करो तो गुड फॉर्च्यून और वेल्थ का प्रतीक माना जाता है। एयर फिल्टर का काम करता है, बड़े पेड़ों के नीचे अच्छा चलता है और छाया धूप को सहन कर लेता है। बहुत तेज धूप से थोड़ा घबराता है। देखिए कितना सुंदर सा पौधा है। और ये इसकी जो दस पंद्रह साल तक ये जीवित रह सकता है। और नीचे से ये इसकी पत्तियों को जो सूख जाती है, जो दिख रही है ना, इनको काट देना चाहिए, छटाई कर देना चाहिए। नीचे इसमें ऑफसेट बच्चे इसमें बनते रहते हैं, चिकन्स इसमें बनते हैं बनते हैं मुख्य तरह से, और क्रीमी व्हाइट फूल आते हैं। और ये तीस फीट हाइट तक हो जाता है, चौड़ाई इसकी अट्ठारह फीट तक हो जाती है। पत्तियां अगर पीली पड़ रही हैं तब तो समझो पानी की कमी, तो पानी इसको देना चाहिए। तो साथियों कैसा लगा वीडियो? अच्छा लगा तो लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you, नमस्कार।